कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में दो बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को WhatsApp Group और Telegram में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। सो AUROBINDO PHARMA में जिस तरह से कंसोलिडेट फेज चल रहा था, 750 के बाद उसके अंदर करेक्शन आया, 600 का लेवल हमें आने लोअर लेवल पर ये स्टॉक्स दिखाई दिया, लेकिन ये स्टॉक का ट्रेंड थोड़ा नेगेटिव है, ठीक है। अब मंथली टाइम फ्रेम के ऊपर यहाँ पर जिस तरह के स्ट्रक्चर मुझे दिखाई दे रहे हैं, थोड़ी रिकवरी यहाँ पर देखने को मुझे मिल रही है, थोड़ी रिकवरी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है ये स्टॉक के अंदर। और वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के स्ट्रक्चर अभी भी ठीक ठाक है, ठीक है, कोई इतनी अच्छी ज़्यादा रिकवरी हमें नहीं देखने को मिली है। अब डेली टाइम फ्रेम के जब मैं चार्ट के स्ट्रक्चर देखता हूं तो यहाँ पर कुछ भी करना ठीक नहीं है। अगर किसी को भी ट्रेड लेना है तो 660 रुपीज़ का आपको वेट करना पड़ेगा। 660 से लेकर 650 के बीच में किसी को भी लॉन्ग पोजीशन बनानी है ये स्टॉक के अंदर तो आप जरूर से बना सकते हो, और स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना है 640 का। सो, मेरे हिसाब से अगर AUROBINDO PHARMA के अंदर काम करना है तो लोअर लेवल पर ही काम करना चाहिए, और जो 20 रुपए का रिस्क आपको बताया है वही रिस्क लेना चाहिए, क्योंकि और कोई लेवल्स है नहीं, ठीक है। और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ 100% क्वांटिटी में भी आपको काम करना है तो आप ज़रूर से इस लेवल के ऊपर काम कर सकते हो, ठीक है। ये हायर लेवल्स जो दिखा रहा है सेवन हंड्रेड रुपीज़, लास्ट दो सेशन में जिस तरह से ये स्टॉक्स बढ़ा है रिजल्ट्स के बाद, गलती से भी यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन मत बनाना, क्योंकि वहाँ से काफ़ी बढ़िया करेक्शन हमें उसी लेवल्स के आसपास से देखने को मिला हुआ था। तो एक बार फिर से वहाँ पर सेलिंग आपको आता हुआ दिखाई देगा। रियल कंफर्मेशन कहाँ पर है? Seven hundred and seven hundred and forty के ऊपर ही है। सो 700 से लेके 740 के बीच में कोई भी लॉन्ग पोजीशन नहीं बनाना है आपको, ठीक है, कोई भी लॉन्ग पोजीशन नहीं बनाना है आपको। मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।